दोस्तो इस परकार का AC DC bulb या emergency bulb आप बनाना चाहते हो इस वीडियो को आप भीने skip किये हुए अन तक जरूर देखिएगा यहाँ पर देख सकते हो इसमें दो lithium battery हम डाले हुगे है जब इसको हम इस plug को line में लगा देंगे यह automatic charge भी होगा और LED भी जलेगा जब आपका line चला जाएगा तो आपको मालूम भी नहीं चलेगा कि cob line चला गया cob line आ रहा है same to same जो AC DC bulb काम करता है सेम तरीका से यह काम करेगा AC DC bulb से ज़्यादा यह backup देने वाला है तो चलिए दोस्तों बीना देर किये हुगे इस वीडियो को हम सुरू करते हैं जैसे कि आपने इंट्रो में देख कि हम घर पे ही एक AC DC bulb बनाये हुगे जिसका battery backup 20 से 25 घंटा असानी से चलेगा तो इस तरह का AC DC bulb या emergency bulb आप बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहला जो पार्ट है इस तरह का two-way electric board ले लेना होगा उसके बाद आप इसमें battery लगाईगा तो बैटरी आप चाहे तो इस तरह का lithium 88650 1200 image में एक battery आता है तो आप चाहे तो एक battery लगाईएगा या चाहे तो आप दो battery भी लगा सकते हो तो ये अपने हिसाब से आप battery एक लगा सकते हो दो लगा सकते हो on off करने के लिए एक one way switch ले लेना होगा उसके बाद charging protection के लिए जब मेरा battery डाउन होगा charging करने के लिए इस तरह का TP 456 या यहाँ पर इसका number है बहुत number से आता है 04962 है किसी भी परकार का आपको 5 volt वाला charging module kit ले लेना होगा उसके बाद जो इसमें LED बाल्ब हम जलाएंगे कुछ इस परकार का LED बाल्ब लगाएंगे अगर यह आपके market में मिल रहा है तो ले सकते हो नहीं तो आप 4 volt का दूसरा कोई भी LED बाल्ब ले सकते हो उसके बाद यह खराब LED बाल्ब लेना होगा जो खराब हो गया हो फेक दिये हुए कहीं घर पे रखा उस LED बाल्ब को आपको ले लेना है और इसको चार्ज करने के लिए हम एक mobile का charger यूज करेंगे जिसका देख सकते हो वाइर सब टूटा होगा है लेकिन इसका जो board है इसमें का board ठीक है उसके बाद इस LED को control करने के लिए जो खराब जल्दी नहीं हो उसके लिए एक resistance ले लिजिएगा जिसका भाइलू हम आपको बता दे 2.2 ohm से लेका 10 ohm तक का resistance इसमें आप लगा सकते हो जो LED जल्दी खराब नहीं होगा इसको control करके रखेगा उसके बाद आपको एक holder लेना हो जो इस bulb को हम इसमें लगाएंगे यह holder भी आपको market में 10 रुपया में असानी से मिल जाता है यानि यह 100 part आप खरीदिएगा यह तो आपको घर पे ही मिल जाएगा यह charger भी आपको घर पे मिल जागा बस इतना ही part आपको खरीदना है आप दो battery लगाएगा तो हो सकता है थोड़ा rate हम ज़्यदा हो सके सबसे 120 रुपया में हम इसको खरीद कर लाए हैं यह 115 रुपया में cool total हमको समान मिल गिया है तो आपके local market के अंसर आपके area में कितना में मिल रहा है comment करके जरूर बताईएगा तो चलिए इसको हम बनाना start करते है सबसे पहले हम इस सभी को side में रखते हैं उसके बाद इस electric board को हम यहाँ पे लेंगे और यहाँ पे सबसे पहले हम battery को connection करेंगे तो battery देख सकतो दो battery लिये हैं तो इसको series में connection नहीं करना इसको parallel में connection करना है parallel में connection कुछ इस परकार करेंगे दोनों का plus एक side रहेगा और दोनों का minus एक side रहेगा और बीच में हम क्या करेंगे एक tape लगा देंगे चाकि एक साथ यह chip कर रहे है तो इस परकार इसको tape लगा देना है दोनों का plus एक side होना चाहिए और दोनों का minus एक side होना चाहिए और दोनों का plus एक में solding कर दीजिए और दोनों का minus एक में solding कर दीजिए और plus से एक wire निकाल लिए और minus से अब एक wire निकाल लिए तो दोस्तो यहाँ पर देख सकते हो, दोनों का minus 1 में हम sort करके एक minus को wire निकाल दीए, और दोनों का plus 1 में sort करके एक plus का wire निकाल दीए, इस तरह battery का connection आप कर लिजिएगा उसके बाद, इस box में, इसको इस तरह set कर देना, इस box में असानी से यह चलाएगा देख सकतो यह चलाया लेकिन यह इस तरह मजबूत नहीं रहेगा तो इसके लिए हम double tape का use करेंगे तो double tape इतना बड़ा काट कर उसके बाद यहाँ पे लगा दीजिएगा तकि इस पे बैटरी यह चीप कर रहा है जब double tape इसमें लगा दीए तो इसके उपर वाला paper को आप इस तरह निकाल दीजिएगा उसके उपर battery को असानी से इस तरह चीप का देना है यह इस तरह battery को आप इस तरह चीप का दीजिएगा इतना काम हो गया उसके बाद इसके आगे वाला जो बड़ी है इस बड़ी में हम एक switch आवर holder को connection करेंगे इस परकार इस पर एक holder हम लगा देंगे और एक switch लगा देंगे इस तरह लगा कर इसमें जो screw दिया हुगा है nut bolt को यहाँ पर लगा कर इसको कस देना है तो दोस्तों इस switch को और इस holder को जब दोनों screw को लगा कर टाइट कर दीजिएगा उसके बाद इसमें connection आपको करना है एक resistance का जिसका value हम बताये थे 2.2 ohm से लेकर 10 ohm तक कर resistance इसमें लगा सकते हो तो इस resistance को कैसे connection करना है तो यहाँ पर देखिएगा जो switch on off करने के लिए लगा है तो इसके एक point पर आप इसका एक leg को tight कर दीजिएगा तो इस तरह थोड़ा सा हम more देंगे इस resistance में आपको उल्टा और सीधा कुछ भी नहीं होता है अब चाहे तो इधर से लगा लेजिए या चाहे तो इधर से लगा दीजिए तो चलिए हम यहाँ पर एक point पर switch की देखिएगा दो टर्मिनल है एक टर्मिनल पर इसको हम यहाँ पर टाइट कर देंगे इस तरह टाइट कर देना है उसके बाद इसका दूसरा जो लेग है उसको जो होल्डर की दो टर्मिनल है तो इसके एक टर्मिनल पर इसको इस तरह लगा कर टाइट कर देना है कुछी इस परकार इस resistance को यहाँ पर connection कर लिजिएगा सिच एक टर्मिनल से लेकर फॉल्डर की एक टर्मिनल पर इस तरह resistance को आपको connection कर देना है अब इसमें आपको दो वाइर जोडना है तो दो वाइर लेंगे एक माइनस के लिए और एक प्लस के लिए तो प्लस वाला वाइर को switch की एक terminal जो बाकी है उस पर हम इसको connection कर देंगे इस screw को हम tight कर देंगे यहाँ पर आपको solding करना चाते हैं तो solding भी कर सकते हो इस परकार connection कर लिजेगा उसके बाद जो minus वाला wire है holder की एक terminal यहाँ पर बचा हुआ है तो उस पर हम एक wire को यहाँ पर लगा देंगे तो इस परकार minus और plus की दो wire को हम यहाँ पर लगा दिये और इसका connection कर लिए अब यहाँ पर देख सकते हो कि कैसे हम connection इसका किये है अगर किसी भी परकार का आपको दिकत हो रही है तो comment किजिएगा हम 100% reply करेंगे इतना connection करने का बाद अब चलिए इसमें हम connection करेंगे अब इस दोनों को इस दोनों को connection करने से पहले जो charging module है charging module को यहाँ पर connection करना है तो यह मेरा battery है और यह LED bulb के लिए दो wire है अब इस charging module पर connection करना है तो charging module पर connection करने से पहले इस दोनों wire के बारे में थोड़ा आप समझ लीजिए ये battery की minus और plus की wire है और ये LED गोलो करेगा जलेगा उसका minus और plus की दो wire है सेम उसी तरह इस charging module पर देखिएगा तो यहाँ पर B minus लिखा हुआ है और B plus लिखा हुआ है तो B minus पर battery वाला minus की तर जोड़ेंगे और B plus पर battery वाला plus की तर जोड़ेंगे दो तर हम निकाले हुए LED जलाने के लिए उसका point यहाँ पर हम solding करेंगे out minus पर minus वाला तर को और out plus पर plus वाला तर को इस charging module में कुछ इसपार कर connection कर लिए अब चलिए हम जूमीन करके आपको यहाँ पर दिखा देते हैं तो देख सकते हो इसका connection हम कैसे की है बैटरी का जो दो तार निकला हुआ है B minus और B plus पर हम solding कर दिए और जो LED जलाने के लिए हमको दो आर निकाले हुए minus plus की out minus और out plus पर हम इसको solding कर दिए अब इसका connection लगभाग दोस्तो 80% हो गया अब आपको 20% इसमें और connection करने के लिए यहाँ पर जो हम charging आपको बताया थे कि आप यह खराब charging ले लिए जिसका wire टूटा हुआ रहता है बर्डी फूट जाता है लेकिन इसका board ठीक ही रहा था तो इसको खोलेंगे और इसको खोल कर इसमें का board हम निकालेंगे तो देख सकते यह board ठीक है हम चेक इसको किये हुए है यहां से इस wire को छोडा देंगे सिर्फ इस board का काम है इस board को हम कहीं एक जगे पर fix करने की कोशिश करेंगे यह board यहां पर आसानी से fix हो जाएगा तो fix करने से पहले इसमें हम connection करेंगे connection अगर minus plus की जो wire output के लिए इस charging board में जोड़ा हुआ रहता है तो उसको जगा पर आपको दो तार जोड़ना है और जहां पर हम इसको लगाते है line में यहां पर दो wire निकला हुआ रहता है जो यहां पर solding रहता है यहां से आपको दो तार को solding कर लेना है इस परकार minus और plus की दो wire को हम solding कर दिए अगर आपके भी इस तरह का board में minus और plus की दो नो wire तूट गिया है कहां पर जोड़ना है minus और plus को समझ नहीं आ रहा है तो हम कुछ आपको यहां पर बता दे तो यहां पर देखिए गए एक capacitor लगा हुआ रहता है यह 16 volt 470 U का capacitor है दूसरा capacitor जो लगा हुआ रहता है लगभग 400 बोल्ड 4500 बोल्ड का लगा हुआ रहता है वहां पर आपको minus और plus की wire नहीं जोड़ना है तो यहां पर minus लिखा हुआ रहता है इस capacitor पर देखिएगा minus लिखा हुआ रहता है और इधर कुछ भी नहीं लिखा स्थींट होते हुए यहां पर गया है इस पर minus का leg हम soldi कर दिये इस पर minus का wire soldi कर दिये अब इसमें line के लिए आपको 2 wire को जोड़ना होगा तो line के लिए आपको यहां पर देख सकते हो एक diode यहां पर लगा हुआ है इस diode पर आप एक wire को यहां पर soldi कीजिएगा और इसके बा थोड़ा होल कर देते हैं होल करने के यससे हम तार निकालकर डड़का क्यूस मेंGL कर देंगे जो line की supply देंगे यहां पे होल करता हम दव तार को निकाल दियए अब यहां पर दोनों पॉइंट को coined कर देंगे यहां हम दोनों सॉल्डिंग कर दिये एक point पे minus का तार और एक point पे plus का तार लेकिन line में आपको minus plus की कोई भी point नहीं होता है कोई भी wire नहीं होता है तो आप इधर solding कीजिए minus का या इधर solding कीजिए बात बराबर ही है अब यहाँ पर connection इस charger के साथ है इसको हम कर दिये यहाँ पर gut लगा दिये ताकि जब तक जब हम इसको तार को wire अगर बाहर घिचाएगा तो यह wire तूटे नहीं उसके बाद यह दो wire जो हम minus plus के लिए निकाले है तो यहाँ पर देखेगा इस charging module पर आपको minus और plus के लिए 2 point दिया होगा है जो इसको charging socket से अप लगा कर क्या charge कर सकते हो या इस पर हम direct charging की दोनों wire को यहाँ परーん कर दे एक पर plus के लिए पर एक से इसको आसानी से में यहांपर चिपका देंगे यहांपर हम इस ऊ第一ener को लुजा दीए इसके यहांपर चिपका देंगे इस नया की चार्जिश यू और से चार्जिений यहांपर चिपका देatus इस bulb में आप इसका जो SM PCB और PCB रहता है उसको निकाल देना है निकाल कर और इस परकार का जो चार बोल्ड का LED है इसमें डेड़ेक दो वायर जोड़ना है दो वायर जोड़कर और इसके दोनों पॉइंट पर यहां पर लाकर सोल्डिंग कर देना है यहां पर देख सकते हो हम इसी परकार का सेम बोल्ड को यहां पर सोल्डिंग की है और यहां पर माइनस और प्लस के लिए मात्र दो ही वायर हम जोड़े हुए और दोनों वायर को लाकर इसके डेड़ेक दोनों पॉइंट पर हम सोल्डिंग कर दिये तो यह LED गुलोग करने जब इस switch को हम यहां से on करेंगे तो यह glow करने लगा अभी देख सकते हो कि यह नहीं जल रहा है इसके लिए यहां से holder से अपनी कालिएगा इसको सीधा इस तरह एक बार नाचा देना है इसको नचाकर इस तरह कर देना है अचाने के बाद इसको इसमें लगाएगा तो देख सकते हो यह LED गलोग करने लगा तो इस तरह आप इस परकार का AC DC bulb या emergency bulb आप बना सकते हो यहां पर देख सकते हो जब ही अब यह UNC गलोग करेंगे अब alan आएगा जब इसको हम आउन कर देंगे जब alan आइगा तो यह line से जलने लगएगा यांए battery भी charge होगा यह line से b compra-चलेगा अब चलिए इसको चार्ज भी होगा और यह LED जलेगा और जब लाइन यहां से कट जागा यह जब हम पलॉक निकाल देंगे तो हमको मालूम भी नहीं चलेगा और यह जलने लगागा और इस तरह का डबल बैटरी लगा कर आप बनाते हो नो 20 से 25 घंटा बैटरी बैकप असानी से देगा देख सक तो हो कि लाल इंडिकेट कर रहा है यानि बैटरी मेरा चार्ज हो रहा है जब यह फूल चार्ज हो जाएगा बैटरी तो हारा बत्ती जल जाएगा और बैटरी चार्ज होना बंद हो जाएगा तो इस तरह बैटरी पोटेक्शन के लिए हम चार्जिंग मोडूल किट लगा ह तो यहां पर देख सकते यह LED गुलोग कर रहा है, चार्जिंग मोडूल का, और यहां पर चार्जिंग बोर्ड का LED गुलोग कर रहा है, तो जो फुल चार्ज हो जाएगा तो हरा बती इसमें जल जाएगा, तो इस तरह का ऐसी DC बल्ब या इमर्जेंसी बल्ब अपने घर पे बहुत असानी से आप बना सकते, दोस्तों यह वीडियो आपको पसंद आई हो, तो एक लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, अगर हमारे चैनल पाप पहली बार आए हो, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा,